नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं the News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। शराब घोटाला मामले को लेकर के लगातार Arvind Kejriwal की मुश्किलें थमने का नाम नहीं ले रही है। हाल ही में ED के द्वारा Arvind Kejriwal को आठवां समन जारी किया गया था और इस मामले में Arvind Kejriwal ने कहा कि वो समन का जवाब तो जरूर देंगे, लेकिन ये जो पूछताछ है वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 12 मार्च को करवाई जाए। अब खबर आ रही है कि ED ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए इनकार कर दिया है। अब इस पूरे मामले को लेकर के aam aadmi party बौखलाई हुई है और aam aadmi party का यह कहना है कि ED का मकसद जांच या पूछताछ नहीं है, बल्कि केजरीवाल की गिरफ्तारी है। आपको बता दें, दरअसल दिल्ली शराब घोटाला मामले में ED के आठवें समन पर भी Arvind Kejriwal पेश नहीं होंगे। सूत्रों के मुताबिक Arvind Kejriwal ने इसका जवाब दिया है और 12 मार्च के बाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ED की पूछताछ का जवाब देने की बात कही है। वहीं सूत्रों के हवाले से यह खबर सामने आई है कि ED वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूछताछ को तैयार नहीं है। वो Arvind Kejriwal से आमने सामने ही पूछताछ करना चाहती है। उनका कहना है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूछताछ का प्रावधान ही नहीं है। आठवें समन का जवाब ED आज ही Arvind Kejriwal को देगी। आपको बता दें कि अब aam aadmi party के नेता और दिल्ली के मंत्री saurabh bhardwaj ने कहा है कि हमारा स्टैंड वही है, समन गैर कानूनी है। BJP वाले बहुत दिन से ये कह रहे थे कि Arvind Kejriwal सवालों के जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं। Arvind Kejriwal ने साफ कर दिया है कि उनको सवालों के जवाब देने में कोई दिक्कत नहीं है, इसीलिए ED को यह जवाब भेजा है। पहले लिखित में सवालों के जवाब देने की बात कही तो अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की बात कही। अगर ED को इसमें दिक्कत है तो इसका मतलब है ED या तो Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करना चाहती है या फिर उनको अपमानित करना चाहती है। supreme court में भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनवाई होती है, तो क्या ED supreme court से भी बड़ी हो गई है? एक बार सुनिए कि किस तरीके से aam aadmi party के नेता saurabh bhardwaj इस मामले में अपनी प्रतिक्रिया जाहिर कर रहे हैं।
वैसे तो ED के सम्मन पूरी तरीके से गैरकानूनी है, कोर्ट में मामला चल रहा है, मगर मुख्यमंत्री जी ने कहा क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के मंत्री, इनके प्रवक्ता बार-बार कह रहे थे मुख्यमंत्री सवालों का जवाब नहीं देना चाहते। हम कह रहे थे कि मामला सवालों का नहीं है, मामला ये है कि ED मुख्यमंत्री को गैर कानूनी तौर पे गिरफ्तार करना चाहती है। तो मुख्यमंत्री जी ने एक बड़ा अच्छा बीच का रास्ता सुझाया है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पे जो सवाल ED के हैं सवाल पूछ लें, मुख्यमंत्री जी उसका जवाब दे देंगे। अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पे तो आजकल जो है देश की सबसे बड़ी अदालत supreme court के अंदर भी जो है वकीलों की बहस हो जाती है, तो इसके अंदर मुझे नहीं लगता ED को कोई परेशानी होनी चाहिए। हाँ, अगर इनके मन में कोई षड्यंत्र है कोई दुर्भावना है कि इनको गिरफ्तार ही करना था तो ज़रूर ED किसके लिए बहाने बनाएगी कि नहीं साहब आप आ ही जाइए। फिर ये बात दुनिया के लिए, देश के लिए साफ हो जाएगी। मन में गिरफ्तारी है, सवाल जवाब सिर्फ बहाना है।
जी, लेकिन आप लोग जो सवाल उठाते रहे कि कोर्ट में मामला है और उसकी लीगलिटी पे भी सवाल उठाते रहे, उसमें 16 मार्च को सुनाई, उससे पहले क्या मुख्यमंत्री जा सकते हैं, तैयार है?
बिल्कुल। देखिए, कोर्ट ने ED के लिए कोई ऑर्डर नहीं दिए हैं कि ED के सामने मुख्यमंत्री को पेश होना है। तारीख 16 तारीख की है, मगर क्योंकि बार-बार ऐसा दिखाया जा रहा था कि मुख्यमंत्री सवालों का जवाब नहीं देना चाहते, तो मुख्यमंत्री सवालों का जवाब देने के लिए तैयार हैं। इससे उनकी मंशा साफ हो जाती है और मुझे लगता है कि ED को अब ये काम जो है तुरंत जो है 12 तारीख के बाद कर लेना चाहिए।
आपको बता दें कि सूत्रों के हवाले से ED ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की बात को नकारा तो आपने बयान जारी कर यह कहा कि ED का मकसद जांच करना नहीं बल्कि BJP पूरी तरीके से एक्सपोज हो गई है। सीएम जवाब देने को तैयार तो ED पूछताछ क्यों कर रही है? इनका मकसद जांच करना नहीं है, इनका मकसद बीच चुनाव में ही Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करना है। केंद्र वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूछताछ करे, पूछताछ का लाइव प्रसारण भी किया जाना चाहिए। यानी कि पूरी तरीके से aam aadmi party का यहां पर यह कहना है कि Arvind Kejriwal सवालों से डर करके नहीं भाग रहे हैं, वो सवालों का जवाब देंगे, लेकिन ये जो पूछताछ है वो ED को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए करनी होगी, क्योंकि Arvind Kejriwal ED के दफ्तर नहीं जाएंगे। अगर ED का मकसद साफ है, वो बस मामले की जांच करना चाहती है, तो बकायदा 12 मार्च को उन्हें Arvind Kejriwal के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़ना चाहिए और जो भी उनके सवाल हैं वो पूछने चाहिए। लेकिन बकायदा ED का ये कहना है कि वो इस तरीके से पूछताछ नहीं कर सकती, इस तरीके का कोई प्रावधान नहीं है। अब इस मामले को लेकर के बकायदा aam aadmi party का ये भी कहना है कि सीधे सीधे ये जो जवाब है उससे स्पष्ट होता है कि Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी करना ही इनका मेन मकसद है और अगर पूछताछ होती भी है तो इसका पूरी तरीके से लाइव प्रसारण किया जाना चाहिए ताकि सभी को ये दिखाई दे कि Arvind Kejriwal से क्या सवाल जवाब किया जा रहा है। गौरतलब है कि Arvind Kejriwal को 16 मार्च को शहर के राउस एवेन्यू कोर्ट के सामने भी पेश होना है। अदालत ने समन को नजरअंदाज करने को लेकर के प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ED द्वारा दायर एक शिकायत के मामले में Arvind Kejriwal से व्यक्तिगत रूप से पेश होने को कहा है। बता दें कि इससे पहले भी ये मामला जब कोर्ट में था तब भी Arvind Kejriwal ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अपनी हाजिरी लगाई थी और जिस तरीके से Arvind Kejriwal ने पहले के एक दो समन को इग्नोर किया था और इसे असंवैधानिक करार दिया था, उसके बाद ED की टीम कोर्ट का रुख करती है और कोर्ट में Arvind Kejriwal के खिलाफ शिकायत दर्ज करती है, जिसके बाद अदालत ने यह पाया कि यह शिकायत सही है और Arvind Kejriwal के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। आपको बता दें कि यह कोई पहला मामला नहीं है। दरअसल इससे पहले भी Arvind Kejriwal को समन जारी किए गए हैं। 2 नवंबर, 21 दिसंबर, 3 जनवरी, 18 जनवरी, 2 फरवरी, 14 फरवरी, 22 फरवरी और लास्ट हालिया समन 4 मार्च को भेजा गया है। टोटल 8 बार समन Arvind Kejriwal को भेज दिया गया है, लेकिन हर समन को लेकर के aam aadmi party का रिस्पॉन्स यही रहता है कि ये समन गैर कानूनी है। कभी Arvind Kejriwal को ये कहना होता है कि वो विधानसभा चुनावों में व्यस्त हैं, कभी वो ये कहते हैं कि वो विपश्यना के लिए जा रहे हैं, कभी ये कहते हैं कि उन्हें लोकसभा चुनावों की तैयारी करना है, उसके लिए प्रचार करना है, जिसे रोकने के लिए ये समन भेजा जा रहा है। आपको बता दें, दरअसल दिल्ली सरकार ने 17 नवंबर 2021 को शराब बिक्री से जुड़ी नई आबकारी नीति लागू की थी। इसमें शराब दुकानें प्राइवेट हाथों में चली गई। सरकार का दावा था कि इससे माफिया राज खत्म होगा और सरकार के रेवेन्यू में बढ़ोतरी होगी। लेकिन जुलाई 2022 में दिल्ली के तत्कालीन मुख्य सचिव ने आबकारी नीति से आर्थिक गड़बड़ी को लेकर के एक रिपोर्ट दिल्ली के एलजी वीके सक्सेना को सौंपी थी। मुख्य सचिव के रिपोर्ट के आधार पर दिल्ली के एलजी वीके सक्सेना ने सीबीआई जांच की मांग की और 17 अगस्त 2022 को सीबीआई ने इस पूरे मामले में केस दर्ज किया। इसमें Manish Sisodia, तीन रिटायर्ड सरकारी अधिकारी, नौ बिजनेसमैन और दो कंपनियों को आरोपी बनाया गया। विवाद बढ़ता देख 28 जुलाई 2022 को दिल्ली सरकार ने नई शराब नीति रद्द कर दी। 22 अगस्त 2022 को ED ने भी money laundering का केस दर्ज कर लिया। 28 फरवरी 2023 को Manish Sisodia की गिरफ्तारी हुई। उसके बाद 4 अक्टूबर 2023 को sanjay singh को पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब इसी मामले में Arvind Kejriwal से भी पूछताछ की जानी है। हालांकि ये किस हैसियत से होगी इसका खुलासा ED ने नहीं किया है। दावा किया जा रहा है कि ED के पास केजरीवाल से संबंधित एक विटनेस है। केजरीवाल से गोवा में विधानसभा चुनाव के दौरान aam aadmi party के चुनावी कैंपेन के लिए जुटाए गए चंदे के संबंध में पूछताछ की जा सकती है। यानी कि यहां पर यह बात भी सामने आई थी कि aam aadmi party ने गोवा में जो पैसे बहाए हैं चुनावों के लिए, उसका कहीं ना कहीं कनेक्शन इस शराब घोटाला मामले से जुड़ा हुआ है और इसी कमाई को गोवा के इलेक्शन में बहाया गया, पंजाब के इलेक्शन में बहाया गया है। अब ऐसे में ये पूछताछ की जानी है, ऐसी खबरें सामने आ रही है। लेकिन देखने को मिला था कि इस शराब घोटाला मामले से न सिर्फ दिल्ली बल्कि साउथ लॉबी भी पूरी तरीके से जुड़ा रहा था और इसमें भी कई सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया और दिनेश अरोड़ा, राघव मंगुटा जैसे लोग जो है वो सरकारी गवाह बने, जिसके बाद इस मामले में कई सारे खुलासे होते हैं और बाकायदा दिनेश अरोड़ा की गवाही के बाद ही aam aadmi party के जो राज्यसभा सांसद रहे sanjay singh, उनकी गिरफ्तारी होती है। फिलहाल इस मामले को लेकर के अब आगे aam aadmi party की क्या रणनीति होती है, क्या वाकई में Arvind Kejriwal जिस तरीके से समन की अनदेखी कर रहे हैं, इस पूरे मामले में ED कार्रवाई करते हुए क्या Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करेगी, इस पर भी सबकी निगाहें टिकी हुई है। फिलहाल इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।